हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके ही चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे Brisbane Heats women versus Melbourne Renegades women के बीच यहाँ पे जो मैच होने वाला है वुमेन Big Bash का। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में आपके लिए फिर से फ्री गिव अवे रखा गया है। एक सिंपल सा क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा और उसका आपको आंसर करना और आप फ्री में अमाउंट विन कर सकते हो। वो क्वेश्चन मैं आपसे वीडियो में आगे पूछने वाला हूँ, इसलिए वीडियो से जुड़े रहना। इस वीडियो में एक तो आपको स्मॉल लीग की टीम मिलेगी दोनों कॉम्बिनेशन के अकॉर्डिंग, चाहे सेवन प्लस फोर हो चाहे फिर टेन प्लस वन, प्लस आपके साथ यहाँ Grand league की छः टीम्स शेयर करें, plus weather news, pitch report, कौन सी टीम स्ट्रांग रही कौन सी वीक रहेगी, इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है, प्लस आपके साथ यहाँ पे हम बाय और मल्टी बैगर्स की पिक शेयर करने वाले। अगर आपको लॉन्ग टर्म में हमारी तरह ऐसा खा, अच्छा खासा अर्न करना, विन करना और ऐसी ऐप चाहिए जिस पे अपना टीडीएस और जीएसटी पूरा हंड्रेड परसेंट बचाना चाहते हो तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना इंपॉर्टेंट हो जाता है। हमारा टेलीग्राम चैनल आपको ज्वाइन कैसे करना है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। दो मिनट देके बड़े ध्यान से। फॉर एग्जांपल आप हमारी किसी भी वीडियो के नीचे जा सकते हो, जो अभी आप हमारी वीडियो देख रहे हो इस वीडियो के नीचे भी आपको कमेंट सेक्शन मिलेगा जहाँ पे आप कमेंट करते हो। जैसे आप इस कमेंट सेक्शन पे क्लिक करोगे सबसे ऊपर हमेशा आपको एक ब्लू कलर का लिंक दिखाई देगा जिसपे H T T P S Telegram करके लिखा होगा। जैसे आप इस ब्लू वाले लिंक पे क्लिक करोगे टेलीग्राम के, जैसे हमारा टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, फिर उसको आपको ज्वाइन कर लेना। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट चैनल है, एक भी रुपये देने की जरूरत नहीं है। Final team A to Z सारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ वही शेयर होंगी। बाकी Instagram पे आपको हमसे वन टू वन चैट करनी है, कुछ पूछना है, कुछ भी क्वेरी है तो आप मुझे वन टू वन चैट कर सकते हो। और व्हाट्सअप बैकअप के लिए ज्वाइन करके लिखो, तीनों लिंक बिल्कुल फ्री है। और सबसे इंपॉर्टेंट लिंक जो आपके लिए वो टेलीग्राम का है। ये फाइनल टीम आपको यहीं मिलने वाली है। अब देखो फैंटेसी खेलता हर कोई है, अब ज़्यादातर लोग लॉस में रहते हैं, इसके पीछे काफ़ी रीजंस होते हैं। इसके ऊपर मैंने एक फुल फ्लैश वीडियो बनाई है तो वो वीडियो जरूर देख लेना। ऑलमोस्ट साढ़े चार लाख व्यू हैं और इतने लोगों ने लाइक करा। आई बटन पे आप जाके चेक कर सकते हो, कुछ ना कुछ सीख के जरूर जाओगे। और डेफिनेटली आपकी फैंटेसी में आपके अगर देखा जाए तो एक फ़ायदा ऐड ही होगा, इन्फॉर्मेशन ऐड होगी और आपके नॉलेज बढ़ेगी। ये जरूर देखना, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। आई बटन पे इसका लिंक मिल जाए। देखो गिव अवे क्वेश्चन आपके लिए बताना आपको हेली मैथ्यूज, जो कि आपको सबसे बड़ी न्यूज़ देता हूँ कि इस मैच में हेली मैथ्यूज खेलने वाली है कंफर्म। ग्रेस हैरिस और एलिस कैप्सी, ये तीनों बैटर टोटल कितने रन करेगी, प्राइस स्टैंडर्ड का मैक्सिमम एक कमेंट अलाउड है। कंडीशन है वीडियो को लाइक करना है, कमेंट है आपको B H women, hashtag B H women और एम आर वुमेन लिखना है। विनर का डिस्ट्रीब्यूशन ऐसे रहेगा, तीन से ज़्यादा विनर हुए तो क्लैश में टाइमिंग के अकॉर्डिंग इसका आंसर पहले होगा उसको विनर अनाउंस किया जाएगा। एडिटेड आंसर अलाउड नहीं है। और सबसे इंपॉर्टेंट मल्टीपल आईडी से भी नहीं करना, कई यूज़र मल्टीपल आईडी का यूज़ करते हैं, इससे आपको बच के रहना है। देखो वेन्यू जो है वो यहाँ पे एलन बॉर्डर फील्ड ब्रिस्बेन में मैच है और वेदर जो है सिर्फ पाँच परसेंट रेन थ्रेट है, रेन का कोई मेजर इशू नहीं है, आएगी भी तो बस एक नॉमिनल नॉमिनल एक पासिंग शावर हो सकता है।
और इन्वेस्टमेंट जो रहेगी गुड रहेगा और इन्वेस्टमेंट का जो पैटर्न है बहुत इंपॉर्टेंट है इस मैच में। मेरा पैटर्न फिफ्टी फिफ्टी रहेगा, जितना भी इस मैच में इन्वेस्टमेंट करोगे फिफ्टी परसेंट मैं टेन प्लस वन में करने वाला हूँ और बाकी बचा हुआ सेवन प्लस फोर में। क्यों करूँगा उसके पीछे आगे रीज़न बताऊँगा। टीम कौन सी जीतेगी, मुझे लगता है कि हेली मैथ्यूज़ के आने से इनकी टीम थोड़ी स्ट्रांग हो गई है, तो मुझे लगता है कि मेलबर्न रेनेगेड्स की टीम थोड़ी सी फेवरेट रहेगी इस मैच में। फॉर्मेट टी ट्वेंटी का एक्सपेक्टेड स्कोर वन फोर्टी के अराउंड रहेगा। टाइमिंग जो है वो इंडिया के अकॉर्डिंग तो एक बज के चालीस मिनट में मैच है दिन में, बट वहाँ का जो लोकल टाइम है साढ़े चार घंटे का फ़र्क है ब्रिस्बेन और इंडिया में, तो छः बज के दस मिनट के आसपास ये मैच स्टार्ट होगा उनके अकॉर्डिंग, तो वहाँ के अकॉर्डिंग भी ये नाइट मैच रहेगा। तो पिच रिपोर्ट जो है वो बैलेंस पिच है, असिस्ट करती है बैटर और बॉलर दोनों को। फास्ट बॉलर को इनिशियली नई बॉल के साथ हेल्प करती है, स्पिनर्स को जैसी जैसी गेम वो गेम पुरानी होती है, बॉल पुरानी होती है, पिच यूज्ड होती है, तो स्पिन के लिए भी हेल्प है। टोटल विकेट से बताऊंगा नहीं इस टूर्नामेंट का क्योंकि पहला मैच है। बाकी बाउंड्रीज डायमेंशन जो रहेंगे स्ट्रेट सामने की साठ से पैंसठ मीटर, जो स्क्वायर है वो फिफ्टी से सिक्सटी, फिफ्टी फाइव से सिक्सटी मीटर की रेंज में है। हिस्ट्री में अगर आप टॉप टेन विकेट टेकर्स की लिस्ट निकालोगे इस ग्राउंड में, जिसमें चार स्पिनर्स है छः पेसर्स है, ध्यान रख के चलना। हिस्ट्री भी ये चीज़ शो करती है कि स्पिनर्स और फास्ट बॉलर ऑलमोस्ट देखा जाए दोनों को हेल्प करता है, स्लाइटली थोड़ा फास्ट बॉलर ने ज़्यादा विकेट लिए हैं यहाँ। एग्जैक्ट पिच रिपोर्ट देखा जाए तो यहाँ पे टेलीग्राम पे आपको दूंगा मैं, क्योंकि एक ही ग्राउंड पे एक ही पिच नहीं होती, हर पिच का नेचर अलग होता है। जैसी कोई इन्फॉर्मेशन मिलेगी मैं टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा टॉस के टाइम पे। टॉस का जो रिजल्ट रहेगा, मुझे लगता है कि टीम को पहले बॉलिंग करनी चाहिए। इसके पीछे रीज़न ये है कि जो पास्ट के रिकॉर्ड है वो यही बताते हैं, चाहे इंटरनेशनल हो चाहे डोमेस्टिक। वुमेन के टी ट्वेंटी इंटरनेशनल और डोमेस्टिक मतलब वुमेन Big Bash के। इंटरनेशनल में दस मैच हुए इस ग्राउंड में, चार मैच पहले बैटिंग तो पाँच मैच बाद में बैटिंग करने वाली टीम ने जीते हैं और एक मैच का कोई रिजल्ट नहीं आया है। और यहीं इंटर डोमेस्टिक Big Bash में उनतीस में से बारह बार पहले तो सत्रह बार बाद में। तो आप देख पा रहे हो चाहे डोमेस्टिक उठा लो चाहे इंटरनेशनल, बाद में बैटिंग करने वाली टीम को एडवांटेज मिला, इसलिए बहुत हाई चांस है। और ऊपर से एक नाइट मैच है तो बॉलिंग करने के नाइन्टी से नाइन्टी फाइव परसेंट चांस है। और अगर देखा जाए डोमेस्टिक में या इंटरनेशनल में, इंटरनेशनल में दस मैचेस में से देखो सबसे बड़ी बात यह कि दस में से नौ मैच ऐसे हुए हैं जिनमें डेढ़ सौ के ऊपर भी स्कोर नहीं किया है। वही Big Bash में भी उनतीस में से बीस मैच में डेढ़ सौ के ऊपर स्कोर नहीं किया है, तो उतना हाई स्कोरिंग वेन्यू नहीं है ये। और बाकी आप देख सकते हो एक बार एक सौ नब्बे के ऊपर जरूर गया इंटरनेशनल में, बाकी Big Bash में डेढ़ सौ से वन सेवेंटी के बीच में पाँच बार रहा है, तीन बार इतनी बार रहा है। तो आप देख पा रहे हो कि मेजोरिटी ऑफ टाइम जो रहा है वो डेढ़ सौ के नीचे ही स्कोर रहते हैं। एवरेज स्कोर जो इंटरनेशनल में एक सौ पैंतीस और डोमेस्टिक में एक सौ चालीस के अराउंड है। एवरेज रन पर विकेट यहाँ पे ट्वेंटी सेवन है, हर चौबीस रन के बाद ऑन एन एवरेज विकेट गिरती है। और एवरेज रन पर ओवर है सेवन, हर ओवर में सात रन के एवरेज से रन बनते हैं। अगर ट्वेंटी ओवर से मल्टीप्लाई कर दोगे तो वन फोर्टी आपका पार मिनिमम एवरेज स्कोर निकल के आता है। बेस्ट बॉलिंग फिगर इस ग्राउंड में इंटरनेशनल की मेगन शूट किया, और मैंने बोला भी आपको कि इस ग्राउंड में फास्ट बॉलर को हेल्प जरूर मिलती है, क्योंकि हिस्ट्री बताती है कि दस में से top six wicket top ten wicket takers की लिस्ट में छः पेसर्स हैं। जनरली वुमेन में स्पिनर्स ज़्यादा डोमिनेट करते हैं।
और मेगन शूट का यहाँ पे तेईस रन देके चार विकेट और हाईएस्ट इंडिविजुअल स्कोर मतलब सेवेंटी नाइन हेली मैथ्यूज़ का इंटरनेशनल में। आज तक किसी प्लेयर ने इंडिविजुअल भी यहाँ पे अस्सी के ऊपर स्कोर नहीं किया है। हाईएस्ट स्कोर टीम का जो एक सौ नब्बे है, लोएस्ट ही है और Big Bash में ही हाईएस्ट है, हाईएस्ट लोएस्ट ही है। बाई की पिक जो रहेगी, एम आर वुमेन अगर पहले बैटिंग करेगी किसको बाई करना और एम आर वुमेन पहले बॉलिंग करेगी तो किसको बाई करना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। दो मिनट देखिए ध्यान से सुन। पहले बात करते हैं, देखो यहाँ पे एम आर की टीम अगर पहले बैटिंग करती है तो किसको, तो मतलब हम ब्रिस्बेन के बॉलर्स को फोकस करेंगे। तो ब्रिस्बेन के बॉलर है, मैं बोलूँगा आप जा सकते हो यहाँ पे जेस जॉनसन के साथ। बाकी अच्छे ऑप्शन और भी है, नदीन दी क्लर्क, तो इन पर आप फोकस कर सकते हो। बाकी अगर इनकी टीम पहले करती है पहले बॉलिंग, ब्रिस्बेन ही मतलब इनकी टीम मेलबर्न रेनिगेट की टीम अगर पहले बॉलिंग करती है तो मैं बोलूँगा कि आप जा सकते हो यहाँ पे लिंसे स्मिथ मैच में नहीं खेलने वाली, आप डिएंड्रा डॉटिन पर फोकस करना, ध्यान रख के चलना। बाकी मल्टी बैगर में आपको लगता है कि सबसे ज़्यादा पॉइंट कौन सी प्लेयर देंगी तो उसको बाय करना। जैसे ज़्यादातर लोग जो है जेस जोनासेन के साथ जाएंगे, इनको अगर मतलब अगर आप एक रुपये लगाते हो तो आपका चार गुना पैसा हो जाएगा, मतलब ये four four point three one. और जो सबसे रिस्की प्लेयर होंगे उनका रिटर्न उतना ज़्यादा होगा। जैसे निकोल फाल्तुम जैसी प्लेयर जिनको मतलब मान के चलो कि ना के बराबर है कि हाईएस्ट पॉइंट देंगे, बट क्रिकेट है कुछ भी हो सकता है, इनका मिलेगा एक रुपये में दो सौ चौंतीस गुना। तो समझ पा रहे हो, अगर आपने दस लगाए तो आपके दो हज़ार तीन सौ समथिंग हो गए। तो ये है फ़ायदा यहाँ पे इस ऐप में, ये थोड़ी डिफरेंट चीज़ है। इस ऐप के ऊपर देखो मैंने फुल फ्लैश वीडियो बनाई है ना, वो ज़रूर देख लेना, आई बटन पे लिंक मिल जाएगा। अगर आप इस ऐप में नहीं खेल रहे हो ना फैंटेसी में ओके, तो मैं यही बोलूँगा कि आप इतनी अच्छी ऐप को मिस कर रहे हो जिसमें कॉन्सेप्ट बिल्कुल डिफरेंट है। रेफर कोड साइन अप करते हो आपको डॉक्टर मिल ही जाएगा, D O C T U R. ठीक है, रेफर कोड डॉक्टर डालोगे तो फ्री का बोनस मिल जाएगा, ना कोई इशू आने वाला ना कुछ, तो ध्यान से देख लेना। और जो कंपनी को पता चल जाएगा आप मेरे थ्रू आए हो तो आपको कोई इशू आएगा। अब देखो बात किया यहाँ पे, पहले आपको बता टीम ने अपना स्क्वाड किया अनाउंस किया यहाँ पे। देखो मॉलिन्यू कैप्टन है, कैप्सी है, कोएटे है, बो है, डॉटिन है, फालतू में इलिंगवर्थ है, कैनेडी और सबसे बड़ी प्लेयर है हेली मैथ्यूज़ का स्क्वाड में नाम ऐड हुआ है। और यहाँ पे है प्रेस्टविज, स्टेलनबर्ग, वेयरहैम और कर्टनी वेब। इनका स्क्वाड ये तेरह प्लेयरों का, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, इनमें से कोई ग्यारह प्लेयर खेलने वाले। देन आते हैं यहाँ पे इनका स्क्वाड, तो इनका देखोगे तो यहाँ पे ऑलमोस्ट मुझे सेम ही नज़र आ रहा है, स्लाइटली एक दो चेंज होंगे, बड़े बड़े प्लेयर तो वही हैं। इनके ये तेरह मेंबर्स का स्क्वाड है, इनमें से कोई ग्यारह खेलने वाले। कीरा होम से एक नई प्लेयर ऐड हुई हैं। देखो पहला मैच ब्रिस्बेन की टीम ने एक सौ चौंतीस रन बनाए थे, विन कर लिया था। पॉसिबल Playing 11 है। Grace Harris right hand batter, off spin bowler, last season women Big Bash में सत्रह मैच में पाँच सौ एक रन किए थे, तीन विकेट भी लिए थे। आपने वुमेन आईपीएल में देखा भी होगा, आई थिंक ये किसकी टीम से खेलती है, शायद गुजरात या यूपी की टीम से। यूपी की टीम से हमने देखा होगा वुमेन आईपीएल में बॉलिंग भी करती है। तो एक अच्छी ऑलराउंडर है, तीन विकेट भी लिए लास्ट सीजन और रिसेंट वर्ल्ड कप में तीन मैच में तिरालीस रन किए, बॉलिंग तो नहीं की पर एक पावर हिटर है। और एक इनका एक वायरल वीडियो भी है जिन्होंने एक टूटे हुए बैट से भी, मतलब एक बैट टूटा था फिर भी उस बैट से छक्का मार दिया, मतलब छक्का मारा तो बैट भी अलग हो गया और इनको पहले बता कि ये बैट टूटने मतलब छक्का मतलब बैट टूटने वाला, फिर भी इस बैट से छक्का मार दिया क्योंकि पावरफुल प्लेयर है। पहले मैं उनतीस मारे, बॉलिंग भले ही ना किया बट जरूरत पड़ने बॉलिंग भी कर सकते हैं, इसलिए मैं ड्रॉप नहीं करने वाला हूँ। Risk takers mini grand league, grand league vice captain भी कर सकते हो। Georgia Redmayne left hand batter है, विकेट कीपर है, पाँच मैच दो सौ आठ रन, टी ट्वेंटी स्प्रिंग अभी एक हफ्ते पहले ही टी ट्वेंटी स्प्रिंग मतलब ये वुमेन Big Bash का एक हफ्ते पहले टी ट्वेंटी स्प्रिंग करके जो टूर्नामेंट था बीस बीस ओवर का ही, इसमें ऑस्ट्रेलिया की ज़्यादातर डोमेस्टिक प्लेयर्स खेल रही थी, तो हमें एक बेसिक आइडिया होगा कि उनकी करंट फॉर्म कैसी है। तो रेडमैन ने पाँच मैच दो सौ आठ रन किए, इससे पहले द हंड्रेड जो इंग्लैंड में टूर्नामेंट रहा था वहाँ भी अच्छी फॉर्म में थी, तो कंसिस्टेंट और विकेट कीपिंग का बेस्ट ऑप्शन है। सोलह मैच में तीन सौ चौवन run last season women Big Bash में भी किए थे, पहले मैच में ग्यारह रन बनाए, तो विकेट कीपिंग का देखो आंख बंद करके बेस्ट ऑप्शन है। विनफील्ड राइट हैंड बैटर है, विकेट कीपर है, अब तो रेडमैन विकेट कीपिंग करेगी तो फिर विनफील्ड नहीं करेंगी। और ये इंग्लैंड की प्लेयर है, पाँच मैच में तिरानवे रन किए थे last season women Big Bash में, और पहले मैच में यहाँ पे दस रन किए, बट अभी रिसेंटली द हंड्रेड करके जो टूर्नामेंट रहा था इंग्लैंड में, उसमें भी उतनी कंसिस्टेंट नहीं रही थी, दस मैच खेली होंगे सिर्फ दो मैच में चली होंगी या दो तीन मैच में, और इंटरनेशनल भी खेली है, अच्छी परफॉर्मेंस जरूर रही है, बट कंसिस्टेंसी की दिक्कत रहती है। बाकी जेस जोनासन को मुझे सरप्राइज था कि इस, इस साल टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में ऐड क्यों नहीं किया है, क्योंकि बहुत ब्रिलियंट ऑलराउंडर है। Left hand batsman, left arm orthodox, सोलह मैच में एक सौ पचहत्तर रन, चौबीस wicket last season women Big Bash में लिए थे, और इस मैच में पहले मैच में चौबीस इक्कीस रन लेके चार ओवर में एक विकेट, ये अपने दम पे कई मैचेस अपनी टीम को जिता देती हैं, तो बहुत तगड़ी ऑलराउंडर है जेस जोनासन को अंडर एस्टिमेट मत करना। आपने वुमेन आईपीएल में दिल्ली की टीम से भी खेलते हुए देखा होगा, डेथ ओवर में ही बॉलिंग कर लेती हैं। बाकी है Charlie Knott, right hand batter, off spin bowler, छः मैच एक सौ दस रन, छः wicket recent T twenty spring tournament में, और लास्ट सीजन सत्रह मैच में दो सौ तिरासी रन किए थे, दस विकेट लिए थे। पहले मैच में forty four not out, match winning inning और दो ओवर डाले, भले ही विकेट ना मिली हो, दो से तीन ओवर कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट है। Laura Harris same Grace Harris की सिस्टर है और ये भी उतनी ही पावरफुल है, ये ग्रेस हैरिस फिर भी पावरफुल है और जो लॉरा हैरिस है वो और पावरफुल मानी जाती है और फिनिशर का रोल ज़्यादा प्ले करती हैं। छः मैच एक सौ इकतालीस रन टी ट्वेंटी स्प्रिंग में, वुमेन Big Bash में ला चार मैच में पचपन लास्ट सीजन और पहले मैच में नौ रन किए, थोड़ा बैटिंग ऑर्डर नीचे, ग्रैंड लीग के पिक। नदीन दी क्लर्क अभी रिसेंट वर्ल्ड कप में छः मैच में सात रन बनाए, चार विकेट, तो बैटिंग का उतनी अपॉर्चुनिटी मिली नहीं, मिली भी तो उसका फ़ायदा उठाया नहीं, विकेट भी उतने ज़्यादा नहीं मिले। राइट हैंड बैटर है, फास्ट बॉलर है, पहले मैच में दो जीरो रन मारे, दो ओवर डाला, विकेट नहीं मिला। बहुत लोग मिस करके आएंगे, बट आप फैंटेसी में अगर आप रिस्क लेने का शौक रखते हो या फिर आपको कोई ऐसे पंट प्लेयर चाहिए जो अच्छा कर सकते हैं बट थोड़े रिस्की होते हैं, तो उन पर आप नदीन दी क्लर्क का नाम इस मैच में ऊपर रख के चलना। Ash Ginger right hand batter है, फास्ट बॉलर है, छः मैच एक सौ छः रन, सात विकेट टी ट्वेंटी स्प्रिंग में, अच्छी ऑलराउंडर रही हैं, बट यहाँ पे बड़े प्लेयर्स हैं तो मुझे लगता है कि उतनी अपॉर्चुनिटी मिल नहीं पाएगी। बैटिंग में दो नॉट आउट और बॉलिंग में सिर्फ एक ओवर मिला, इसमें आई थिंक बीस रन दे दिए थे।
शिखा पांडे इंडिया के लिए पहले खेलती थी, रेणुका सिंह से पहले इंडिया की जो मेन फास्ट बॉलर थी वो यही थी शिखा पांडे, और बहुत अच्छी है, पावर प्ले में बहुत अच्छी स्विंग करवाती है सेम रेणुका सिंह की तरह। और पहले मतलब चार ओवर में दो विकेट लिए, हमने भी लिया था टीम में, और ज़्यादातर लोगों को पता भी नहीं होगा कि शिखा पांडे है कौन। बैटिंग भी अच्छी करती है, मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, इंडिया के लिए एक ब्रिलियंट ऑलराउंडर थी, बॉलिंग ऑलराउंडर बोल सकते हो। पावर प्ले में बॉल को अच्छी स्विंग करवाती है और डेथ ओवर में बॉलिंग कर लेती है। Nicola Hancock recent fast bowler है, रिसेंट टी ट्वेंटी स्प्रिंग में छः मैच में दस विकेट लिए और लास्ट सीजन में वुमेन Big Bash में सत्रह मैच में तेईस विकेट लिए। डेथ ओवर स्पेशलिस्ट है टीम के लिए, तो टीम में मैं देखिए जरूर जा रहा हूँ इस मैच में। चार ओवर में एक विकेट लिया था लास्ट मैच में, और सबसे खास बात है कि डेथ ओवर में बॉलिंग कर रही है। पार्सन तीन ओवर डाले, कोई विकेट नहीं है। टी ट्वेंटी स्प्रिंग के परफॉर्मेंस है, ये उतनी सेफ नहीं है। डेथ ओवर में पंद्रह से बीस ओवर के बीच में हैनकॉक है, जैस जॉनसन और पांडे हैं। बेंच में यहाँ पे L Hamilton left hand fast bowler, तीन मैच चार wicket T twenty spring. Kiera Holmes के स्टैट्स मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा, ये मिस हो गई थोड़ी सी। स्क्वाड में जो नाम नहीं है बट ये इस साल खेलेंगे ज़रूर, बट अभी इस वाले मैच में नाम नहीं है तो इनके स्टैट्स आप देख सकते हो। इंपॉर्टेंट ग्रेस हैरिस है, रेडमैन है, जस जॉनसन है, चार्ली नॉट है। रिस्क टेकर्स के लिए नदीन दी क्लर्क है, पांडे और हैनकॉक इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे मेलबर्न रेनेगेड्स हेली मैथ्यूज है, डेफिनेटली हाई चांस है कि ओपन करेंगे। उसके लिए लास्ट मैच में जो इमा डी बॉ खेल रही थी उनको हो सकता है कि बाहर बैठना पड़े। और पॉसिबल Playing 11 पहला मैच है खेले टीम हार गई। पॉसिबल Playing 11 जो रहेगी वो है Hayley Matthews, right hand batter है, ऑफ स्पिन बॉलर है, पाँच मैच एक सौ सत्रह रन और चार wicket recent women world cup जो रहा है उसमें परफॉर्मेंस दी थी। सेमीफाइनल तक टीम गई थी और इन्होंने अपने बैटिंग देखी ली होगी इनकी इंग्लैंड के अगेंस्ट क्वीना जोसेफ और जिस तरीके से उन्होंने शुरुआत दी थी, तो डेंजरस प्लेयर है। और लास्ट टाइम दो हज़ार तेईस में ये इंग्लैंड जब आई थी वेस्ट इंडीज़ की टीम, तो हेली मैथ्यूज़ ने सिर्फ अपने दम पे ऑस्ट्रेलिया के मतलब बैंड हो जाती थी, ये बात बोल सकते हो, क्योंकि सेंचुरी लगाई थी एक सौ बत्तीस रन, निन्यानवे रन भी किए थे। तीन मैच की सीरीज़ में टी ट्वेंटी के तीन सौ से ऊपर रन किए थे। तो डेंजरस प्लेयर है, अपने दम पे मैच को जिता सकती है। चौदह मैच में दो सौ पचपन रन और चौदह विकेट लिए थे लास्ट सीजन। कैप्टनसी की सेफेस्ट और बेस्ट ऑप्शन है इस मैच में। Courtney Webb right hand batter, leg spin bowler, generally middle order में खेलते हैं, बट इस सीजन ओपनिंग करने का मौका मिल रहा है। चार मैच है, वन फोर्टी नाइन रन किए थे रिसेंट टी ट्वेंटी स्प्रिंग में, और last year women Big Bash में तेरह मैच में एक सौ अट्ठावन किए थे। पहले मैच में फोर्टी थ्री किए, कंसीडर कर सकते हो, बट बड़े नाम अवेलेबल तो उनको कंसीडर करेंगे, इनको मिनी ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। Capsey right hand batter, off spin bowler, मैंने आपको लास्ट मैच में एक चीज़ बोली भी थी वीडियो में कि ये भले ही आपको वर्ल्ड कप में बॉलिंग करते हो नज़र नहीं आई हो, पर ये Big Bash में बॉलिंग करती है, और वही हुआ। बैटिंग से फ्लॉप भले ही रही पर बॉलिंग से तीन ओवर में दो विकेट लिए। चौदह मैच में दो सौ तिरासी रन के आठ विकेट है। लास्ट मैच में हमने लिया भी था इनको, और अच्छी प्लेयर है, ब्रिलियंट ऑलराउंडर है। वो वर्ल्ड कप में बॉलिंग का तो मौका मिला नहीं, थोड़ा बैटिंग से थोड़ा आउट ऑफ फॉर्म जरूर रही थी। अब बैटिंग से पहले मैच ये आउट ऑफ फॉर्म रही है, बट बॉलिंग करेंगे इसलिए मैं मिस नहीं कर रहा।
Deandra Dottin right hand batter fast bowler. मैं आपको वर्ल्ड कप में पहले मैं ऐसे कह रहा था वुमेन में one of the most dangerous player है। अगर इनका बल्ला चलेगा तो फिर मैटर नहीं करता सामने कौन बॉलर है। और जब जिस तरीके से इंग्लैंड को बाहर किया और न्यूजीलैंड के साथ सेमीफाइनल में भी देखा होगा कि अगर ये दो ओवर और टिक जाती तो ये जिता भी देती। पाँच मैच एक सौ बीस रन, पाँच विकेट और वुमेन क्रिकेट में सबसे फास्टेस्ट सेंचुरी है अड़तीस बॉल पे। पंद्रह रन बना, एक ओवर डाला, कोई विकेट नहीं लिया, बट अगर पूरे चार ओवर मिले मेरे ख्याल से वाइस कैप्टनसी की एक अच्छी कंटेंडर है। बाकी यहाँ पे है Georgia Wareham right hand batter leg spin bowler, पाँच मैच बारह रन चार विकेट। जिस तरीके से वुमेन वर्ल्ड कप अच्छा नहीं गया था, उतने रन नहीं बने, बैटिंग करने का मौका ही मिला, बॉलिंग में भी इतने विकेट नहीं मिले। और चौदह रन मैच में दो सौ पचानवे रन और चौदह विकेट लिए थे last season women Big Bash में। पहले मैच में यहाँ पे इकसठ रन कर दिए, तीन ओवर में तीन विकेट लिए, तो मेजोरिटी ऑफ लोग वाइस कैप्टन करके आएंगे तो आप भी कर सकते हो। और मैं बोलूँगा one of the finest fielder है वुमेन में। Sophie Molineux left hand batter, left arm order, generally ये वुमेन Big Bash में ओपन भी करती थी, बट अब ये मिडिल ऑर्डर में खेल रही हैं। पाँच मैच में सात विकेट लिए। अब देखो ऑस्ट्रेलिया के लिए जब इंटरनेशनल में खेलते हो बैटिंग के इतने मौका मिलता नहीं है, बट ये वुमेन Big Bash में ओपन भी करती है, रन भी बनाती है। अपने वुमेन आईपीएल में भी देखा होगा इन्होंने मंदना के साथ ओपन भी किया था। सत्रह रन बनाए, चार ओवर में एक विकेट। ग्रैंड लीग की वाइस कैप्टन थी ऑप्शन। थोड़ा बैटिंग ऑर्डर की वजह से वाइस कैप्टन नहीं कर रहा स्मॉल लीग में, अदरवाइज मैं जरूर करता अगर ओपनिंग करती। स्टेलनबर्ग राइट हैंड बैटर है, चार मैच छप्पन रन और लास्ट सीजन खेली थी इंजरी के कारण। चौदह में एक सौ चौदह, पहले में बारह रन बनाए, थोड़ा बैटिंग ऑर्डर उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। फालतू का भी मेरे ख्याल से रेडमैन बेस्ट ऑप्शन है तो ये इतना कंसिडर करेंगे, बट टी ट्वेंटी स्प्रिंग में अच्छी परफॉर्मेंस करी है। प्रेस्ट भी लास्ट मैच में नहीं खेली थी, हो सकता है इस मैच में टीम खिला दे। Right hand batter fast bowler है, चार मैच तैंतीस रन छः विकेट, बारह मैच अड़तालीस रन दस wicket, women Big Bash death over specialist, अच्छी बॉलर है डेथ ओवर की। सारा क्वेटे फास्ट बॉलर है, चार मैच तिरालीस रन छः विकेट, चौदह मैच छियासी रन तेरह विकेट, वुमेन Big Bash और एक रन बनाया, दो ओवर जीरो विकेट, बट बहुत अच्छी विकेट टेकर है। लास्ट तीन चार सीजन से तो बहुत कंसिस्टेंट अच्छा करते हुए आ रही हैं। तो लास्ट मैच में डेथ ओवर में बॉलिंग नहीं मिली इसलिए मैं थोड़ा मिस कर रहा हूँ, अदरवाइज डेथ ओवर में बॉलिंग मिलती मैं जरूर लेता, ग्रैंड लीग में प्लेयर है। इलिंगवर्थ उतनी इंपॉर्टेंट नहीं, दो ओवर डाला कोई विकेट नहीं। अब डेथ ओवर में देखो मॉलिन्यू करेंगी, वेयरहम करेंगे, डॉटिन बॉलिंग करेंगी। बेंच में यहाँ पे ईमा डिबो, चार मैच एक सौ उन्नीस रन चार wicket, recent T twenty spring में। Last season women Big Bash में सात मैच में एटी नाइन रन बनाए थे और पहले मैच में उन्नीस रन बनाए। तो हेली मैथ्यूज़ के आने के तो मुझे लगता है कि शायद ये आज बाहर बैठे या तो फिर मिडिल ऑर्डर में खेलेंगी। Kennedy left hand fast bowler है, ग्यारह मैच में चार विकेट लिए हैं लास्ट सीजन। और स्क्वाड में जिनका नाम नहीं है, जिसमें लिंसे स्मिथ का नाम नहीं है, तो काफ़ी लोग लेके आ रहे हैं। अगर वो लास्ट टाइम पे अपडेट नहीं रहे तो इसका हमें फ़ायदा मिलेगा। डूली है, हेवर्ड है, नॉरिस है, इनके स्टैट्स अवेलेबल है, बट ये स्क्वाड में नहीं है, ये वाला मैच नहीं खेलने वाली। इंपॉर्टेंट बोलोगे तो यहाँ पे हेली मैथ्यूज़ है, कैप्सी है, डॉटिन है, वेयरहम है, मॉलीन्यू है। देन यहाँ पे बॉलिंग में देखोगे तो मन बहुत है क्वेटे को लेने का, बट डेथ ओवर में लास्ट में जो बॉलिंग है इस वजह से मिस कर रहा हूँ। बाकी फिलहाल वो स्मॉल की टीम प्लस ग्रैंड लीग की मैं छः टीम देने वाला, आप सेम टीम को किसी भी ऐप पे लगा सकते हो, कोई क्रेडिट का इशू नहीं है, बट मेरी इन्वेस्टमेंट विजन इलेवन ऐप पर रहेगी। मेरा रीज़न साफ सिंपल इतना है कि चार साल से और ऑलमोस्ट पाँच साल होने वाले इस ऐप में खेलते हुए मुझे कोई इशू नहीं है आज तक, ना तो मेरे यूज़र्स को आने दिया मैंने। और आता भी है तो मुझे Instagram पे मैसेज कर देना, लिंक मैं आपको ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुका वीडियो के स्टार्टिंग में। और ये एक ऐसी ऐप है जिस पे आप twenty eight percent G S T बचा सकते हो अपना डिपॉजिट में और थर्टी परसेंट टी डी एस भी बचा सकते हो अपना विड्रॉ पे। तो thirty eight plus twenty eight, thirty plus twenty eight, fifty eight percent की आपकी सेविंग हो रही है स्ट्रेट फॉरवर्ड। पैसे का जाना जाना ही पैसा कहाँ होता है, आपका टैक्स जो बच रहा है वो अपना प्रॉफिट मान के चलो, ठीक है। तो आप ये समझदार बनोगे तो अपना पैसा बचाना सीख जाओगे, जिस तरीके से मैं भी बचाता हूँ। तो आपको थोड़ा स्मार्ट ज़रूर बनना है। और यही बोलूँगा कि आपको कोई इशू आए तो मुझे Instagram पे मैसेज कर दे, बट साइन अप करते हुए इस ऐप में आपको रेफर को डॉक्टर जरूर डालना है, D O C T O R doctor डाल दो, एक तो कंपनी पर चल जाएगा, मेरे थ्रू आए हो तो मेरी रेफर लिस्ट में आ जाओगे। और दूसरा ये कि आपको फ्री का बोनस मिल जाएगा, ध्यान से ज्वाइन कर लेना। बाकी आपको इसकी टीम मैं बाद में दूंगा। देखो ड्रीम ऐप की टीम जो मैंने क्रिएट करी है वो ये करी है, मैंने रेडमेन को लिया विकेट कीपिंग में क्योंकि फालतू में इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। हिलफील्ड अच्छी है बट रेडमेन ज़्यादा कंसिस्टेंट है और विकेट कीपिंग भी कर रही है। डॉटिन है, कैप्सी है, हैरिस है, कभी भी पार्ट टाइम बॉलिंग कर सकते हैं, ध्यान रख के चलना। Webb grand league, mini grand league. Stellenberg का बैटिंग ऑर्डर नीचे है, इनको ही फिनिशर का रोल दिया है। लॉरा हैरिस को, मैथ्यू को लिया है, वेयरहम को लिया है, जॉनिसन को लिया है। लास्ट मैच में क्लर्क को मैंने डेथ ओवर में बॉलिंग नहीं दी तो इसलिए मैं नहीं ले रहा। वो एज अ बैटर ही खेलेंगे, हो सकता है आज बाहर बैठे, नॉट के साथ जा रहा हूँ। मॉलिन्यू, हैनकॉक और पांडे। कोइटे रिस्क टेकर्स, लिंसे स्मिथ नहीं खेलेंगे इस मैच में, बाकी उतनी कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। कैप्टन मेरी देखो हेली मैथ्यूज रहेंगी, वाइस कैप्टन मेरी जो है वो है जॉर्जिया वेयरहम, तो नहीं है। मैं जा रहा हूँ यहाँ पे जेस जॉनेसन के साथ। आपके वाइस कैप्टनसी की जो और ऑप्शन है जिनको काफ़ी लोग लेके आएंगे, वेयरहम को है, कैप्सी है, डॉटिन है, तो इनको आप जा सकते हो। क्या ग्रैंड लीग की टीम मैं आपको बाद में दूंगा। देखो इस मैच में मेरी फिफ्टी फिफ्टी इन्वेस्टमेंट रहेगी परसेंट, मतलब फिफ्टी परसेंट इसमें, fifty percent seven plus one में और फिफ्टी परसेंट इसमें। दोनों कॉम्बिनेशन में टीम मेरी बिल्कुल सेम है, देख सकते हो आप। सेम टीम मेरी सेवन प्लस फोर में है, तो फिफ्टी फोर फिफ्टी इन्वेस्टमेंट रहेगी इस मैच में मेरी। ये मेरी ग्रैंड लीग की टीम बने, ये टीम मैंने सोच के बनाई है कि यहाँ पे मेलबर्न रेनिगेट की टीम पहले बॉलिंग करती है और मैच को वन साइड विन करती है। ये टीम मैंने सोच के बनाई कि इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है मेलबर्न रेनिगेट की और मैच को वन साइड विन करती है। ये टीम मैंने सोच के बनाई है कि यहाँ पे जस्ट फॉर रैंडम ज़्यादा कुछ चेंज करें। स्मॉल लीग की टीम में मैंने कैप्टन और कैप्टन जो ना वेस्ट इंडीज़ की प्लेयर्स को रखा है, इसे रेनिगेट थोड़ी फेवरेट हो सकती है। और ये मैंने थोड़ा बॉलिंग फेवर करके टीम बनाई है जिसमें बॉलर एक्स्ट्रा ले लिए कोएटे जैसी प्लेयर को, जो कि एक रिस्क पॉइंट पिक है। और ये मैंने ऑस्ट्रेलियन स्पिनर्स को कैप्टन और कैप्टन किया है, एक बैटर कम करके, और यहाँ पे नदीन दी क्लर्क पे रिस्क लेके विकेट कीपिंग भी चेंज किया। फाइनल टीम आफ्टर टेलीग्राम पे मिल ही जाएगी, टेलीग्राम चैनल ध्यान से ज्वाइन कर लेना, लिंक वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, देन उसको ज्वाइन कर लेना। मिलता है फाइनल टीम का टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय। बाकी वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, गिव में पार्टिसिपेट जरूर कर लेना। तो जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।